आप देख रहा है न्यूज 1-11 और इस बक्त बिहार जो है वो इतिहास रच रहा है क्योंकि साड़ी 11 से 12 के बीच का जो समय था वो इतिहास रचने के लिए ही इंगित किया गया था क्योंकि विस्त्र में अब तक ऐसा नहीं हुआ था जब इतनी बड़ी मानोस रिंकला बनी हो कियारीों को इस मानोस रिंकला की इत्यास को अपने कैमरे में कैने के लिए इसमार बिहार सरकारें फुट 15 हेलिकॉप्रый लगाए है और आप देख सकते हैं मेरे ठीक सामने गांधी मैदान के ठीक उपर एक हेलिकॉप्रटर है जो कि पथले 10 मीनिंट से सपर कर रहा है इस हेलिकॉप्टर में अगर बात करें तो कहा जा रहा था कि इस हेलिकॉप्टर में मुंबई के जाने माने फिल्म हस्तियों की टीम होंगी जो कि इस इतिहास को अपने क्यामरा में क्यात करेंगी और पिछले 10 मिनट से भी ज्यादा से आप देख सकते हैं कि हेलिकॉप्टर जो है वो गांधी मैदान के आसपास के इलागों को आपको ये कैप्चर कर रहा है इसमें लोग जो मानोर सिंख्रा के साथ खड़े हैं इसमानोर सिंख्रा में आप इसको मान के ठीक बगल से देखते हैं उड़ता हुआ ये हलिकॉप्टर ये रच रहे इतिहास को अपने कैमेरा में कर रहा है लोग जो कि एक दूसरे से हाथ से हाथ मिलाए खड़ा है और उस इतिहास को ये हलिकॉप्टर जो है वो कैप्चर कर रहा है और इस इतिहास को सजोने में जूटा हुआ हुआ है गांधी मैदान के आसपास के इलाकों को ये हिलिकॉप्टर पीछे कई मिनट से कैप्चर कर रहा है इन तस्वीरों में और इसमें बताई जा रही है कि मुंबई से जाने मानों कि रहापत होंगे वो इसमें बैठे होंगे और ये तस्वीरों को अपनी कैमेरे में ले रहे कि बिहार की इन बन रही इत्यास को इन तस्वीरों को कैप्चर करने के लिए बिहार में कुल 15 हलिकॉप्टर लगा गया है जिसमें से 13 किरायक हैं जबकि बाकी जो दो है वो बिहार सरकार के हैं तो आप देख सकता है फिर से एक बार गांधी मैदान के उपर ये भ्रमन करता हुआ ये हलिकॉप्टर तस्वीरों को अपने कैमेरा में कैद कर रहा है दिए ठीक सामने जो आप देख रहे हैं आप देख सकते ठीक ऊपर जो मंच है उसके ठीक ऊपर से आया ये चॉपर जो है गो इतिहास प्रिश्ट को अपने कैमरे में क्याद कर रहा है देख सकते हैं कैमरे की वो कैमरे जो है वो बाहर एक आदमी दिख रहा होगा आपको इस हलिकॉप्र के माध्यम से आप देख सकते हैं क्योंकि हमें दिखाई दिरीज तो इसमें आप देख सकते हैं कि एक आदमी है जो कि बाहर है लटका हुआ है इस हलिकॉप्टर के बाद्यम से और गांधी मैदान के ठीक ऊपर बीच की तस्मीरों को आप वो अपने कैमरे में कैद कर रहा है ये तस्मीरे हैं गांधी मैदान की जिसे हम भी आपके सामने दिखा रहे हैं और ये आपके सामने भी उंद्रिसों को कैप्च जो बनाई गई है उसमें ये लोगी सामिल है और इन लोगों की सहबागिता है इसके आरावा एक तस्बीर आप देख सकते हैं जो कि बच्चे अपने साथ अपने साथ एक तक्ति लटका हुए है जिसमें लिखा हुआ है बाल गिवा एवन वन जाती मुक्त हो बिहार हमारा यह आप देख सकते हैं एक सुंदर से नजारों के साथ यह बच्चों के पास जो तक्ति लगी हुए है इसमें लिखा हुआ है बाल बिवा एवन दहेज मुक्त हो बिहार हमारा इनका यह फ्लोगन है और इसके साथ यह लोग आए हुए है इसकूल कोई छात्राएं है वो आप द पार और जाठखन की तमाम खबरों के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें